नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका NewsinMirror में और मैं हूं आपके साथ निशात्री। अभी कुछ देर पहले CBSE 12th class का रिजल्ट अनाउंस कर दिया गया है। सबसे पहले उन सभी स्टूडेंट्स को जिनका 12th class का रिजल्ट था, उन सबको जो अच्छे नंबर से पास आउट हो गए हैं, उन सबको NewsinMirror की तरफ से बहुत सारी मुबारकबाद। आपको बता दें कि कुछ ही देर पहले भी हमने आपको अपडेट बताई थी, जिसमें हमने बताया था कि बहुत जल्दी CBSE का टेंथ और ट्वेल्थ का जो रिजल्ट है वो अनाउंस हो सकता है। हालांकि ये जानकारी जो थी वो डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल कश्मीर की तरफ से जो थी साझा की गई थी, लेकिन आपको बता दें कि इस समय की बड़ी अपडेट जो है, जो कि लंबे समय से जो कैंडिडेट्स थे वो इंतज़ार कर रहे थे कि कब हमारे ट्वेल्थ के CBSE का रिजल्ट निकले और उसके लिए वो आगे की जो तैयारी उनको सुनिश्चित करनी है, चाहे और कहीं एडमिशन्स लेनी है, तो वो सब जो क्राइटेरिया है वो आगे फॉलो करें। तो अभी कुछ देर पहले Central Board of School Education twelfth class का रिजल्ट जो है अनाउंस कर दिया गया है। और आपको बता दूं कि इन सब की जो जानकारी है वो आपको जो CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर भी मिल जाएगी। C B S E results dot N I C dot in पर भी आप रिजल्ट चेक कर सकते हैं। Results dot C B S E, C B S E dot N I C dot in पर भी रिजल्ट चेक कर सकते हैं और DigiLocker dot G O V dot in पर भी आप 12th class के CBSE का रिजल्ट चेक कर सकते हैं। जो स्टूडेंट्स हैं उनको उनका जो रोल नंबर है उसको डालना है या फिर एडमिट कार्ड का रोल नंबर, अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। उस तीनों जो ये सब चीज़ें जो है फॉलो करने के बाद CBSE का रिजल्ट जो है वो देख सकते हैं। ओवरऑल CBSE की रिजल्ट की अगर बात करते हैं तो बताया जा रहा है कि इस समय 87.33 फीसदी जो छात्र हैं वो CBSE में पास आउट हुए हैं, जिसमें आपको ये भी बता दूं कि ये भी जानकारी सामने आ रही है कि इस रिजल्ट में CBSE ने अभी फ़िलहाल फर्स्ट, सेकंड और थर्ड डिवीज़न के स्टूडेंट्स की लिस्ट जारी नहीं की है। और ये भी बता दूं आपको कि कोई भी मेरिट लिस्ट भी जो है उनकी तरफ से इस समय जो है जारी नहीं की है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको बता दें कि इस समय तक जो बताया जा रहा है कि CBSE छात्रों को फर्स्ट, सेकंड और थर्ड डिवीज़न नहीं देनी है, नहीं देगा। और ये भी कहा है कि इन सबकी सूची जो है उसकी योग्यता से जो है वो भी अभी तक नहीं निकाली गई है। लेकिन इसके साथ साथ एक और बड़ी खबर आ रही है कि ये भी कहा जा रहा है कि कुछ ही देर में टेंथ के CBSE का रिजल्ट भी जो है वो अनाउंस हो सकता है। यानी आज ही के दिन की बात की जा रही है कि अभी कुछ देर पहले जिस तरीके से 12th class का रिजल्ट अनाउंस हुआ है, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि कुछ ही समय में जो टेंथ के बोर्ड का रिजल्ट है वो किसी भी समय निकल सकता है। ये बड़ी खबर है और उन स्टूडेंट्स को बहुत सारी मुबारकबाद जिनके बहुत अच्छे नंबर्स जो हैं आए हैं, उन पास आउट किया है, और जिनके अच्छे नंबर नहीं भी आए हैं वो भी कोशिश मत हारिएगा, ज़रूर आप तैयारी करते रहिएगा।
और आपको भी ज़रूर बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे। हालांकि जो ट्वेल्थ के मार्क्स होते हैं उस पर बहुत सारी जो उम्मीदें हैं वो स्टूडेंट्स की टिकी होती हैं, क्योंकि ट्वेल्थ में जो सब्जेक्ट्स चुनने होते हैं बहुत सारी उनको भी इस चीज़ को होता है, मेडिकल लेना है, नॉन मेडिकल लेना है, अदर स्ट्रीम में जो है वो जाना है, तो काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें जो है वो स्टूडेंट्स को शुरू से ही होती हैं। हालांकि जब टेंथ की वो एग्ज़ाम्स होते हैं तब भी उनको ये उम्मीदें होती है कि इलेवेंथ ट्वेल्थ में हमें जो सब्जेक्ट्स मिलेंगे वो हमारी चॉइसेस के मिलेंगे कि नहीं, क्या उनको मेडिकल अगर लेना है तो क्या उतनी परसेंटेज उनकी।